नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था प्लेटो के बारे में, सभी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे हमने डिटेल में डिस्कस किए थे। इस वीडियो में हम प्लेटो से संबंधित मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। जो भी कैंडिडेट HPPSC के द्वारा निकाले गए pgt political science के पेपर की प्रिपरेशन कर रहे हैं, वीडियो के अंत तक बने रहें और साथ ही साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल के आइकन को भी जरूर प्रेस कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक प्लेटो द्वारा लिखित नहीं है? यहाँ पर देखिए चार बुक्स दी गई हैं, इनमें से कौन सी ऐसी बुक्स है जो प्लेटो ने नहीं लिखी है? ऑप्शन आपके सामने है रिपब्लिक, स्टेटसमैन, द लॉज या पॉलिटिक्स। बताइए राइट आंसर क्या होगा इसमें। तो इसमें से पॉलिटिक्स जो है ये प्लेटो के द्वारा नहीं लिखी गई है। Option number D right answer होगा, क्योंकि ये अरस्तु द्वारा लिखी गई है। बाकी रिपब्लिक, स्टेटसमैन और द लॉज, ये तीनों ही बुक्स जो हैं वो प्लेटो की हैं। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस विचारक का मत है कि शासकों को संपत्ति का स्वामी नहीं होना चाहिए? किसका देखिए, किसका विचार है शासकों को संपत्ति का स्वामी नहीं होना चाहिए? तो ये विचार जो है ये भी प्लेटो का है। ऑप्शन नंबर बी इसमें राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, प्लेटो की मृत्यु के उपरांत किसने द अकादमी को बंद करवाया? प्लेटो की जो द अकादमी थी उसको उसकी मृत्यु के बाद किसने बंद करवा दी था? जेरिस्टियन, अरस्तु, दियोन या इनमें से कोई भी नहीं। तो बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो द अकादमी को बंद करवाया था जेरिस्टियन ने। Option number A right answer. Next question देखिए, प्लेटो की पहली रचना रिपब्लिक आदर्शवादी कल्पना है, जबकि उसकी अंतिम रचना लॉज क्या है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, पहली जो रचना रिपब्लिक है वो तो आदर्शवाद पर आधारित है, लेकिन अंतिम जो लॉज है वो किसके ऊपर आधारित है? ऑप्शन है यथार्थवादी, पूर्णतः काल्पनिक, अयथार्थवादी या इनमें से कोई भी नहीं। तो बताइए राइट आंसर क्या है। तो लॉज जो है ये यथार्थवादी है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से किन सिद्धांतों का खंडन प्लेटो ने अपने न्याय सिद्धांत के प्रतिपादन के पूर्व किया है? ऑप्शन आपके सामने न्याय का परंपरा परंपरावादी सिद्धांत, न्याय का उग्रवादी सिद्धांत, न्याय का यथार्थवादी सिद्धांत या उपयुक्त सभी। तो बताइए राइट आंसर क्या होगा इसमें। तो इसमें से देखिए ये सभी जो सिद्धांत हैं, ऑप्शन नंबर डी इसमें राइट आंसर होगा। इन सभी का खंडन प्लेटो ने अपने न्याय सिद्धांत के प्रतिपादन से पहले किया था। डी ऑप्शन इसमें देखिए राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। ऑप्शन देखिए चार यहाँ पर वक्तव्य दिए गए हैं। प्लेटो का न्याय कार्य विशिष्टीकरण पर आधारित है, प्लेटो का न्याय सिद्धांत आत्म संयम पर आधारित है, प्लेटो का न्याय सिद्धांत नैतिक धारणा ना होकर कानूनी धारणा है, प्लेटो का न्याय सिद्धांत रचनात्मक है। तो उपयुक्त में से कौन सा सही है, ये कौन से ये सही है? तो इसमें ऑप्शन नंबर ए जो दिया गया है ये हमारा राइट आंसर होगा। जैसे वन, टू और फोर, ये तीनों ही स्टेटमेंट्स जो हैं ये प्लेटो के संबंध में ये सही स्टेटमेंट्स हैं। ये तीसरी जो है ये गलत है। तो इसमें से option number A right answer होगा।
क्वेश्चन नंबर सेवन में देखिए, निम्नलिखित में से प्लेटो का न्याय सिद्धांत आधारित है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से प्लेटो का न्याय का सिद्धांत किसके ऊपर आधारित है? ऑप्शन देखिए, मानवीय आत्मा के द्विविभाग सिद्धांत पर, मानवीय आत्मा के त्रिविभाग सिद्धांत पर, या फिर मानवीय आत्मा के चतुर्विभाग सिद्धांत पर, या उनमें से कोई भी नहीं। तो राइट आंसर इसमें क्या होने वाला है? इसमें राइट आंसर होने वाला है प्लेटो का जो न्याय सिद्धांत है ये आधारित है मानवीय आत्मा के चतुर्थ विभाग सिद्धांत पर। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, न्याय के परंपरागत सिद्धांत का समर्थन निम्नलिखित में से कौन करता है? न्याय के परंपरागत सिद्धांत का समर्थन कौन करता है? प्लेटो, सुकरात, पॉलीमार्क्स या फिर अरस्तु। तो न्याय के परंपरागत सिद्धांत का समर्थन करता है पॉलीमार्क्स। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर होगा आठवें का। नाइन क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, राज्य की उत्पत्ति वृक्षों या चट्टानों से नहीं होती अपितु व्यक्तियों के चरित्र से होती है। यह कथन किसका है? इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है ये भी। तो ये जो कथन है ये प्लेटो का कथन है। Option number C right answer होगा कि राज्य की उत्पत्ति वृक्षों या चट्टानों से नहीं बल्कि व्यक्तियों के चरित्र से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, प्लेटो का साम्यवादी सिद्धांत लागू होता है। ऑप्शन है केवल उत्पादक वर्ग पर, उत्पादक एवं दार्शनिक वर्ग दोनों पर, केवल सैनिक वर्ग पर, या फिर सैनिक व दार्शनिक वर्ग अभिभावक वर्ग दोनों पर। तो बताइए राइट आंसर क्या होगा? प्लेटो का साम्यवादी सिद्धांत ये लागू होता है सैनिक व दार्शनिक वर्ग, अभिभावक वर्ग दोनों पर। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर टेन का राइट आंसर रहने वाला है। देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन यहाँ पर, प्लेटो अपने आदर्श राज्य में चाहता है पूर्ण समानता, सापेक्षिक समानता, समानता पर उसके विचार अस्पष्ट हैं, या उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो बताइए प्लेटो अपने आदर्श राज्य में क्या चाहता है? तो वह चाहता है सापेक्षिक समानता। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा इलेवन का। नेक्स्ट देखिए, प्लेटो महत्व देता है तो किसे महत्व देता है? राज्य समाज को, व्यक्ति एवं परिवार को, कमजोर एवं अपंग को, या इनमें से कोई भी नहीं। तो प्लेटो जो महत्व देता है राज्य या समाज को। ऑप्शन नंबर ए यहाँ इसका correct answer. Next question number thirteen है, निम्नलिखित में से किस सिद्धांत के अनुसार न्याय भय का शिशु और निर्बलों की आवश्यकता है? ये कौन सा सिद्धांत है जिसमें कि न्याय भय का शिशु और निर्बलों की आवश्यकता है? उग्रवादी सिद्धांत है, यथार्थवादी है, परंपरावादी है, या इनमें से कोई भी नहीं। तो ये सिद्धांत है यथार्थवादी सिद्धांत, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर. और नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन, प्लेटो का न्याय आधारित है किसके ऊपर है? असमानता पर, असमानता पर, कानून पर या अधिकार पर। बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है? तो प्लेटो का न्याय आधारित है असमानता पर, option number B right answer. Next देखिए, प्लेटो द्वारा समर्थन किया जाता है, तो प्लेटो किसका समर्थन किया करता है? प्रजातंत्र का, निरंकुश तंत्र का, अभिजन तंत्र का या भीड़ तंत्र का? बताइए राइट आंसर। तो प्लेटो समर्थन करता है अभिजन तंत्र का। C option is the correct answer.
Next question number sixteen, Plato का आदर्श राज्य है व्यवहारिक व वैज्ञानिक, व्यवहारिक व अवैज्ञानिक, अव्यवहारिक व आदर्शवाद या व्यवहारिक व प्रजातांत्रिक। बताइए प्लेटो का आदर्श राज्य क्या है? यह है अव्यवहारिक व आदर्शवाद। Option number C right answer. Next question देखिए, निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। स्टेटमेंट्स दी गई हैं, चार स्टेटमेंट्स हैं, ये प्लेटो से संबंधित हैं। देखिए, प्लेटो का आदर्श राज्य स्त्री पुरुष असमानता पर आधारित है। प्लेटो नैतिक व आध्यात्मिक राज्य की कल्पना करता है। प्लेटो आदर्श राज्य में कला एवं साहित्य पर राज्य का कठोर नियंत्रण स्थापित न करने पर बल देता है, या फिर आदर्श राज्य में कर्तव्य की महत्ता स्वीकार की गई है। तो कौन सा सही होगा इनमें से ऑप्शन? तो इसमें से बी ऑप्शन जो है ये हमारा राइट आंसर होगा। दो स्टेटमेंट, दूसरी और चौथी स्टेटमेंट जो है ये ये सही स्टेटमेंट है। प्लेटो नैतिक व आध्यात्मिक राज्य की कल्पना करता है, ये ठीक है, और आदर्श राज्य में कर्तव्य की महत्ता स्वीकार की गई है, ये भी सही है। बाकी ये दोनों स्टेटमेंट जो हैं ये प्लेटो से के संबंध में गलत हैं। आगे चलिए, यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन प्लेटो को सर्वाधिकारवादी विचारक नहीं मानता? देखिए यहाँ से चार विचारक हैं, इनमें से कौन प्लेटो को सर्वाधिकारी सर्व, सर्वाधिकारवादी विचारक नहीं मानता है? Karl Popper, R H S Crossman, R Nisbett या बर्ट्रेंड रसेल। तो इसमें से आर निस्वेट जो है ये प्लेटो को सर्वाधिकारवादी विचारक नहीं मानते हैं। Option number C R Nisbett यहाँ राइट आंसर होगा। यहाँ पर डिटेल में भी दिया गया है थोड़ा सा, देखिए आर निस्वेट प्लेटो को सर्वाधिकारवादी विचारक नहीं मानता, जबकि अन्य विचारकों का मानना है कि प्लेटो के दर्शन में सर्वाधिकारवादी तत्व मौजूद है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित ग्रंथों में से प्लेटो किसके लेखक हैं? चार ग्रंथ ये, Politics, Leviathan, Republic, the Prince या ground work of the metaphysics of moral. तो इसमें से देखिए प्लेटो जो लेखक हैं वो रिपब्लिक हैं, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। यहाँ भी डिटेल्स में दिया गया, देखिए रिपब्लिक नामक ग्रंथ प्लेटो की है और पॉलिटिक्स जो है ये अरस्तु की रचना है, लेवियाथन जो है ये हॉब्स की रचना है और द प्रिंस नामक पुस्तक मैकियावली की रचना है। देख लो इंपॉर्टेंट है। प्लेटो की प्रमुख कृतियों में से उसके संवाद का नाम विशेष उल्लेखनीय है। प्लेटो ने पैंतीस संवाद संवादों की रचना की है। तो ये बुक्स आप भी याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। लेवियाथन किसकी है? हॉब्स की है। द प्रिंस जो है ये मैकियावली की है और पॉलिटिक्स जो है अरस्तु की है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, किसने प्लेटो की न्याय की अवधारणा को रचना प्रकल्प न्याय कहा? किसने प्लेटो की न्याय की अवधारणा को रचना प्रकल्प न्याय कहा है? कैटलिन ने, एम बी फोस्टर ने, कार्ल पॉपर ने या फिर बार्कर ने? तो ये कहा है एम बी फोस्टर ने, B option right answer.
आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर सही उत्तर चूज करना है। प्लेटो के परिवार तथा संपत्ति के साम्यवाद के सिद्धांत की व्युत्पत्ति मुख्यतः किसके अनुभव से हुई है? स्टेगिरा, स्पार्टा, एंथेस या बेनिस। सही उत्तर का चयन कीजिए, कौन से यहाँ पर सही होंगे। तो इनमें से केवल दूसरा जो है स्पार्टा यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी जो है ये सही आंसर है, क्योंकि प्लेटो के परिवार संपत्ति के साम्यवाद के सिद्धांत की व्युत्पत्ति स्पार्टा के अनुभव से हुई है। यहाँ पर देखिए दूसरा स्पार्टा यहाँ राइट आंसर होगा। आगे फिर से देखिए वक्तव्य वाले यहाँ पर कथन वाले यहाँ पर क्वेश्चन दिए गए हैं। ये क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं कई बार पीजीटी के एग्जाम में। यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन तथा दूसरे को कारण आर नाम दिया गया है। अभिकथन क्या है? प्लेटो के लिए ज्ञान ना तो प्रत्यक्ष ज्ञान है ना ही राय है। कारण आर क्या है? सही मत या राय ज्ञान है। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा साथ में? तो इसमें सी ऑप्शन जो है ये राइट आंसर है। ए सत्य है और आर जो है ये असत्य है। इसमें ए जो है ये वाली स्टेटमेंट जो है इसके संबंध में सही है और ये गलत है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लेटो ने अनंत वास्तविकता की प्रकृति का अपना सिद्धांत विकसित किया और निम्नलिखित के अंदर वास्तविक विषयों को स्पष्ट किया। किसमें लिखा है ये? द रिपब्लिक में, द पॉलिटिक्स, द लॉज या द टीमाओस। तो ये है दी टीमाओस की। ये ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर होगा। देखिए प्लेटो ने अनंत वास्तविकता की प्रकृति का अपना सिद्धांत विकसित किया और टी टीमाओस के अंदर वास्तविक विषयों को स्पष्ट किया यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा प्लेटो की रिपब्लिक का प्रधान पात्र नहीं है? पॉलीमार्क्स, एडिमेंट्स, प्रोटागोस या ग्लोकोन। इनमें से कौन प्लेटो की रिपब्लिक का प्रधान पात्र नहीं है? वो है प्रोटागोस। सी ऑप्शन यहाँ राइट आंसर होगा। देखिए प्रोटागोस राजनीतिक विज्ञान के विचारक हैं, अतः वे प्लेटो की रिपब्लिक के पात्र नहीं हैं। रिपब्लिक प्लेटो की सर्वश्रेष्ठ कृति है जिसमें उसने दार्शनिक शासक वो न्याययुक्त आदर्श राज्य की कल्पना की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लेटो का पुनः प्रकटन इसमें पाया गया है। प्लेटो का पुनः प्रकटन किसमें पाया गया है? सर थॉमस मोर का यूटोपिया, कैम्पानेला का सिटी ऑफ द सन या बेकन का न्यू एटलांटिस या उपयुक्त सभी। तो इसमें प्लेटो का पुनः प्रकटन पाया गया है सभी में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ राइट आंसर होगा सभी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लेटो ने इनके विचारों को लिया था, हेराक्लीटस, पार्मेनिडीज, सुकरात या उपयुक्त सभी। तो प्लेटो ने सभी के विचारों को लिया था। डी ऑप्शन यहाँ राइट आंसर होगा, ऑल ऑफ द अबव्स।
देखो, प्लेटो के पूर्ववर्ती पार्मेनाइडीज और हेराक्लीटस ने दो परस्पर विरुद्ध सिद्धांतों की स्थापना की थी। पार्मेनाइडीज ने सत्ता को अपरिवर्तनशील माना, जबकि हेराक्लीटस ने इसे परिवर्तनशील माना। प्लेटो ने इन दोनों के सिद्धांतों का समन्वय करके अपने ज्ञान सिद्धांत का निर्माण किया। इसके अतिरिक्त प्लेटो के सिद्धांतों पर उसके गुरु सुकरात का भी गहरा प्रभाव पड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखिए एक मिलान वाला क्वेश्चन है ये। प्लेटो द्वारा चर्चित सद्गुण के चार संघटकों का सही क्रम बतलाइए। सही क्रम हमने यह बताना है, न्याय, साहस, संयम या बुद्धिमानी। इसका सही क्रम क्या है? तो इसका सही क्रम है option number C right answer होगा। पहले पहले नंबर पर आएगा फोर बुद्धिमानी, दूसरे पर आएगा साहस, और तीसरे नंबर पर आएगा संयम, और चौथे नंबर पर आएगा न्याय। ये है उसका सही क्रम। इनके पहले चौथा, दूसरा, तीसरा और पहला। यहाँ पे डिटेल में भी देख सकते हैं। प्लेटो के अनुसार मानवीय आत्मा में तीन तत्व या नैसर्गिक नैसर्गिक प्रवृत्तियाँ होती हैं, इंद्रिय तृष्णा, साहस, बुद्धि या ज्ञान। ये तीनों तत्व जब व्यक्ति में उचित अनुपात में विद्यमान रहते हैं तभी व्यक्ति न्याय का पालन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लेटो ने मानव मन की क्रियात्मकता का वर्णन किसके द्वारा किया? गुफा के रूपक द्वारा, विभक्त पंक्ति के रूपक द्वारा, रूप के सिद्धांत द्वारा या उपयुक्त सभी के द्वारा। किसके द्वारा किया था? तो सभी के द्वारा किया था। ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी के द्वारा यहाँ राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन प्लेटो का समर्थक है? पॉपर, क्रॉसमैन, बर्लिन या लेविंसन। इनमें से कौन प्लेटो का समर्थक है? तो लेविंसन जो है ये प्लेटो का समर्थक है। डी ऑप्शन यहाँ राइट आंसर होगा। ये देखिए डिटेल में, लेविंसन प्लेटो के समर्थकों में गिने जाते हैं, जबकि क्रॉसमैन, बर्लिन एंड पॉपर आलोचकों में गिने जाते हैं, उसके आलोचक हैं। कार्ल पॉपर ने अपनी पुस्तक the open society and its enemies, the open society and its enemies, ये किसकी है पुस्तक है? यह है कार्ल पॉपर की, पॉमर की। के अंतर्गत प्लेटो को स्वपनदर्शी तथा सर्वाधिकारवादी मानते हुए लिखा है कि उसके तत्व मीमांसा सिद्धांत सर्वदा भ्रामक हैं और उनके राजनीतिक परिणाम अत्यंत विनाशकारी हैं। ये लिखा है कार्ल पॉमर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अभिकथन सत्य है? चार स्टेटमेंट्स दिए हैं, इनमें से कौन सी सही है? प्लेटो का न्याय विधिक संकल्पना है, न्याय के लिए ग्रीक शब्द डिकाईसून है, प्लेटो के न्याय से तात्पर्य है कथनी और करनी में सत्यता और ईश्वर तथा व्यक्ति का ऋण चुकाना, या फिर प्लेटो का न्याय संप्रभु की शक्तियों द्वारा परिवर्तित और उसके नाम के लिए बनाए गए कानून और संस्थानों के लिए अनुरूप है। तो कौन सा स्टेटमेंट इनमें से सही है? इनमें से केवल बी जो है न्याय के लिए ग्रीक शब्द डिकायूस डिकायसून है, ये वाली स्टेटमेंट जो है केवल यही सही है, बाकी ये गलत है।
ये फिर से कथन और कारण, अभिकथन और कारण वाला क्वेश्चन है ये। यहाँ पर देखिए दो, एक अभिकथन दिए गए हैं और कारण आर दिए गए हैं। प्लेटो का न्याय सही कार्य करने की प्रवृत्ति का प्रतिपादन करता है, ये अभिकथन है और कारण है अन्याय झेलने से अच्छा है अन्याय करना। तो इसमें से सही क्या होगा? इसमें से ए सत्य है परंतु आर असत्य है। ये जो स्टेटमेंट है, आ, एक मिनट, ये जो स्टेटमेंट है प्लेटो का न्याय सही कार्य करने की प्रवृत्ति का प्रतिपादन करता है, ये सही है जबकि ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आदर्श राज्य के विचार में प्लेटो ने बुभुक्षा शब्द का प्रयोग निम्न में से किस वर्ग के संदर्भ में किया है? सैनिक, शासक, शिल्पकार या व्यक्तिगण। तो बुभुक्षा शब्द का उसने प्रयोग किया है शिल्पकार में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर होगा, शिल्पकार के लिए बुभुक्षा शब्द किया किया हुआ आदर्श राज्य के विचार में। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लेटो की रिपब्लिक में प्रतिपादित न्याय के सिद्धांत के अनुसार न्याय का अर्थ क्या है? ऑप्शन है सच बोलना और अपने ऋणों की अदायगी करना, अपने निर्धारित कार्य क्षेत्र में अपने कर्तव्यों का निर्वाह करना, आत्मचेतना के निर्देशों के अनुसार जीवन निर्वाह करना या फिर प्रत्येक को उसका देय देना। तो बताइए रिपब्लिक में प्रतिपादित न्याय के सिद्धांत के अनुसार न्याय का अर्थ क्या है? तो न्याय का अर्थ है अपने निर्धारित कार्य क्षेत्र में अपने कर्तव्यों का निर्वाह करना। बी ऑप्शन यहाँ इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आदर्श शासक के कर्तव्यों का विवरण निम्नांकित में से किसमें है? आदर्श शासक के कर्तव्यों का विवरण किसमें है? प्लेटो की रिपब्लिक में है, अरस्तु की पॉलिटिक्स में है, महाभारत का शांति पर्व या फिर रूसो का सोशल कॉन्ट्रैक्ट। तो किसमें है? ये है प्लेटो की रिपब्लिक में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, गुफा और परछाइयाँ का विचार किससे संबंधित है? गुफा और परछाइयाँ ये संबंधित है प्लेटो से। C option right answer. Next question, निम्नलिखित में से बताइए कि किस पुस्तक के रचयिता प्लेटो नहीं है? चार पुस्तकें दी हैं, कौन सी पुस्तक के रचयिता प्लेटो नहीं है? तो पॉलिटिक्स के नहीं है, इसके अरस्तु हैं, ये पहले भी हमने डिस्कस किया था। सी ऑप्शन यहाँ राइट आंसर होगा, बल्कि ये तीनों जो हैं ये प्लेटो की हैं। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए नीचे दिए लेखों में से द लॉज का लेखक कौन है? द लॉज का लेखक भी प्लेटो है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, न्याय मानवीय आत्मा का गुण तथा मन की आदत है, यह कथन किसका है? न्याय मानवीय आत्मा का गुण तथा मन की आदत है, ये कथन है प्लेटो का। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए जो है ये राइट आंसर होगा।
आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, यह किसका मत था कि शासकों को संपत्ति का स्वामी नहीं होना चाहिए? शासकों को संपत्ति का स्वामी नहीं होना चाहिए, ये किसका विचार था? तो यह मत है प्लेटो का। ये ऑप्शन नंबर बी यहाँ इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लेटो सभी राज्यों का उद्गम निम्नलिखित के आधार पर रेखांकित करते हैं। तो किसके आधार पर रेखांकित करते हैं? तात्विक ज़रूरतों के आधार पर, सामाजिक ज़रूरतें, आर्थिक ज़रूरतें, राजनीतिक ज़रूरतें या नैतिक ज़रूरतें। तो प्लेटो जो है सभी राज्यों का उद्गम जो है ये सामाजिक ज़रूरतों के आधार पर रेखांकित करते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ इसका राइट आंसर होगा। तो इसी के साथ फ्रेंड्स हमने प्लेटो से संबंधित मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो थे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। जल्दी ही मिलेंगे इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद। चैनल के साथ जुड़े रहें।